Welcome to Mazid science. आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Mazid science में। सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और प्रेस the bell icon. Video अच्छी लगे तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर करिएगा।
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Mazid science पर। आज हम आपके लिए लेकर आया 15 अगस्त से 15 सितंबर के बीच में मिलने वाले महत्वपूर्ण अवार्ड से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, यानी 15 अगस्त से 15 सितंबर के बीच में किस व्यक्ति को किस अवार्ड से सम्मानित किया गया और क्यों किया गया है, इन सभी के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं फटाफट। दोस्तों आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार एक लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में पहला स्थान किसे मिला है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी इंदौर को। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार एक लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में पहला स्थान इंदौर को मिला है और इंदौर को यह अवार्ड लगातार चौथी बार प्रदान किया गया है। और दूसरे नंबर पर आपका सूरत, तीसरे पर नवी मुंबई और चौथे पर आपका अंबिकापुर रहा है। स्वच्छ सर्वेक्षण की शुरुआत जनवरी 2016 में इसको शुरू किया गया था और इसकी रिपोर्ट केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के राज्य मंत्री के द्वारा इसको प्रदान किया जाता है और केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के राज्य मंत्री आपके हरदीप पुरी जी है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार एक लाख से कम आबादी वाले शहरों में पहला स्थान किसे मिला है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी कराड़ को। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार एक लाख से कम आबादी वाले शहरों में पहला स्थान आपका कराड़ का मिला है, जबकि एक लाख से अधिक आबादी में इंदौर को लगातार चौथी बार यह अवार्ड प्रदान किया गया है। और एक लाख से कम आबादी वाले शहरों में दूसरे नंबर पर आपका सासवद, तीसरे पर लोनावाला और चौथे पर आपका नवा शहर जो कि आपका पंजाब के अंतर्गत आता है। इसके अलावा कराड़, सासवद और लोनावाला ये सभी के सभी आपके महाराष्ट्र क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार 100 से अधिक शहरों वाले सबसे स्वच्छ राज्यों में कौन सा बना है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर डी यानी छत्तीसगढ़। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार 100 से अधिक शहरों वाला सबसे स्वच्छ राज्य आपका छत्तीसगढ़ बना है, जबकि दूसरे नंबर पर आपका महाराष्ट्र, तीसरे पर मध्य प्रदेश, चौथे पर गुजरात रहा है। अब बात करते हैं छत्तीसगढ़ के सीएम के बारे में। छत्तीसगढ़ के सीएम आपके भूपेश बघेल और गवर्नर की बात करें तो यहाँ के गवर्नर अनुसुईया उइके जी है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार 100 से कम शहरों वाला सबसे स्वच्छ शहर कौन सा बना है?
दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी झारखंड। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार 100 से कम शहरों वाला सबसे स्वच्छ शहर आपका झारखंड बना है और 100 से अधिक शहरों वाला शहर आपका छत्तीसगढ़ बना है। 100 से कम शहरों में सबसे स्वच्छ शहर आपका झारखंड, जबकि दूसरे नंबर पर आपका हरियाणा, तीसरे पर उत्तराखंड और चौथे पर आपका सिक्किम रहा है। अब बात करते हैं झारखंड के सीएम के बारे में। झारखंड के सीएम आपके हेमंत सोरेन जी है और यहाँ के गवर्नर की बात करें तो यहाँ का गवर्नर आपके द्रौपदी मुर्मू जी है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार एक लाख से अधिक आबादी वाला सबसे स्वच्छ गंगा शहर का अवार्ड किसे मिला है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी वाराणसी को। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार एक लाख से अधिक आबादी वाले सबसे स्वच्छ गंगा शहरों का अवार्ड आपका वाराणसी को प्रदान किया गया है, जबकि दूसरे नंबर पर आपका कानपुर, तीसरे पर मुंगेर और चौथे पर आपका प्रयागराज रहा है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार कैंटोनमेंट बोर्ड की श्रेणी में पहला स्थान किसे मिला है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी जालंधर कैंट को। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार कैंटोनमेंट बोर्ड की श्रेणी में पहला स्थान जालंधर कैंट को प्रदान किया गया है, जबकि दूसरे नंबर पर दिल्ली कैंट, तीसरे पर मेरठ और चौथे पर आपका लेसडाउन रहा है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 के लिए किस क्रिकेटर खिलाड़ी को चुना गया है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी रोहित शर्मा को। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 के लिए रोहित शर्मा क्रिकेटर खिलाड़ी को चुना गया है और राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार चार वर्षों की अवधि में एक खिलाड़ी द्वारा खेले गए क्षेत्र में शानदार और सबसे बढ़िया और यानी सबसे उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। रोहित शर्मा यह पुरस्कार पाने वाले चौथे क्रिकेटर खिलाड़ी बन गए हैं। इससे पहले सचिन तेंदुलकर, एम एस धोनी और विराट कोहली को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किए जा चुके हैं। इसके अलावा रोहित शर्मा को सन 2015 में अर्जुन अवार्ड भी मिल चुका है। अब बात करते हैं राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी। इसकी शुरुआत सन उन्नीस सौ इक्यानवे से बानवे में इसको शुरू किया गया था और इसके तहत यानी इस पुरस्कार के तहत साढ़े सात लाख रुपए की राशि प्रदान की जाती थी, जिसे बढ़ाकर अब 25 लाख रुपए कर दिया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 के लिए पैरा एथलेटिक्स खिलाड़ी किसे चुना गया है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर डी यानी मरियप्पन डी को। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 के लिए पैरा एथलेटिक्स खिलाड़ी मरियप्पन डी को चुना गया है, जो कि हाई जंपर खिलाड़ी है। इन्होंने रियो डी जेनेरो में सन 2016 में ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक में गोल्ड मेडल जीता था, तो इसी के अनुसार इसे पैरा एथलेटिक्स खिलाड़ी के रूप में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है।
कितने खिलाड़ियों को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्रदान किया गया है? यानी 2020 में कितने खिलाड़ियों को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार चुना गया है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी पाँच खिलाड़ियों को, पाँच खिलाड़ियों को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है। अब बात करते हैं राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के बारे में। यह पुरस्कार चार वर्षों की अवधि में एक खिलाड़ी द्वारा खेल के क्षेत्र में शानदार और सबसे बढ़िया यानी सबसे उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए इसको प्रदान किया जाता है। और ये आपके पाँच खिलाड़ी रोहित शर्मा, मरियप्पन टी, मनिका बत्रा, विनेश फोगाट और रानी रामपाल है, जिसका संबंध हॉकी से है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के तहत कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार के लिए चुना गया है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी 27 खिलाड़ियों को राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के तहत 27 खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार के लिए चुना गया है। अब बात करते हैं अर्जुन अवार्ड के बारे में, यानी अर्जुन अवार्ड की शुरुआत सन 1961 में इसको शुरू किया गया था, जिसके तहत यानी इस पुरस्कार के तहत पाँच लाख रुपए की राशि प्रदान की जाती थी, जिसे बढ़ाकर अब पंद्रह लाख रुपए कर दिया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी को राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के तहत अर्जुन पुरस्कार के लिए चुना गया है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी उपरोक्त सभी को, यानी दुती चंद को, मनीष कौशिक, ईशांत शर्मा, सावंत, अजय अनंत, यानी इन सभी को सभी को अर्जुन पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है। अगर टोटल खिलाड़ियों की बात करें तो टोटल दो सत्ताईस खिलाड़ी 2020 में अर्जुन अवार्ड के लिए चुने गए हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एथलेटिक्स खेल के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार 2020 जीतने वाले निम्न में से कौन सा है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी पुरुषोत्तम राय। एथलेटिक्स खेल के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार 2020 जीतने वाला पुरुषोत्तम राय एक खिलाड़ी है, यानी जीतने वाला आपका पुरुषोत्तम राय जी है। अगर द्रोणाचार्य पुरस्कार की बात करें तो इसे सन 1985 में इसको शुरू किया गया था, जिसके तहत पाँच लाख रुपए की राशि प्रदान की जाती थी, जिसे बढ़ाकर अब पंद्रह लाख रुपए कर दिया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने खिलाड़ियों को लाइफ टाइम श्रेणी के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी आठ को, आठ खिलाड़ियों को लाइफ टाइम श्रेणी के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है और ये आपके आठ खिलाड़ी। सबसे पहले बात करते हैं द्रोणाचार्य के बारे में। द्रोणाचार्य पुरस्कार प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय खेल आयोजनों में पदक विजेता तैयार करने के लिए कोचों को प्रदान किया जाता है।
और इसकी शुरुआत सन 1985 में हुई थी। और ये आपके आठ खिलाड़ी यानी धर्मेंद्र तिवारी, पुरुषोत्तम राय, शिव सिंह, रमेश पठानिया, कृष्ण कुमार हुड्डा, विजय भालचंद्र, नरेश कुमार और ओम प्रकाश दरिया, इन सभी को सभी को द्रोणाचार्य पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने कोचों को नियमित श्रेणी के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी यानी पाँच को, पाँच कोचों को नियमित श्रेणी के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार के लिए चुना गया है। द्रोणाचार्य पुरस्कार प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय खेल आयोजन में पदक विजेता तैयार करने के लिए कोचों को दिया जाता है। यहाँ पे ये पौधों लिखा है आपका कोच है, यानी कोचों को प्रदान किया जाता है। और ये आपके पाँच नियमित कोच जिसे द्रोणाचार्य पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है। ज्यूड फेलिक्स, योगेश मालविया, जसपाल राणा, कुलदीप कुमार और गौरव खन्ना, इन सभी को नियमित श्रेणी के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के तहत कितने खिलाड़ियों को ध्यानचंद पुरस्कार के लिए चुना गया है? दोस्तों इसको ऑप्शन नंबर ए यानी पंद्रह को। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के तहत 15 खिलाड़ियों को ध्यानचंद पुरस्कार के लिए चुना गया है। अब बात करते हैं ध्यानचंद पुरस्कार के बारे में। ध्यानचंद पुरस्कार की शुरुआत सन 2002 में इसको शुरू किया गया था, जिसके अनुसार पाँच लाख रुपए की राशि प्रदान की, यानी इस पुरस्कार के तहत पाँच लाख रुपए भी प्रदान किए जाते थे, इनाम के रूप में पाँच लाख रुपए भी दिए जाते थे, जिसे बढ़ाकर अब दस लाख रुपए कर दिया गया है। ध्यानचंद पुरस्कार खेलों के विकास में आजीवन योगदान के लिए ध्यानचंद पुरस्कार को दिया जाता है। और ये पंद्रह खिलाड़ी जिसे राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के तहत ध्यानचंद पुरस्कार के लिए चुना गया है, जिसमें आपका कुलदीप सिंह भुल्लर, जिंसी फिलिप, प्रदीप श्री कृष्णन, तृप्ति मुरगुंडे, एन उषा, लख सिंह, सुखविंदर सिंह, अजीत सिंह, मनप्रीत सिंह, रंजीत कुमार, सत्य प्रकाश तिवारी, मनजीत, स्वर्गीय श्री सचिन नाग और नंदन और नेत्रपाल हुड्डा, जिसका संबंध कुश्ती से है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के तहत कितने लोगों को तेंजिंग नोर्गे नेशनल एडवेंचर पुरस्कार के लिए चुना गया है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी यानी आठ को। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के तहत आठ लोगों को तेंजिंग नोर्गे नेशनल एडवेंचर पुरस्कार के लिए चुना गया है और यह पुरस्कार चार श्रेणियों में प्रदान किया जाता है: land adventure, water adventure, air और लाइफ टाइम अचीवमेंट। इन चार श्रेणियों में इस पुरस्कार को प्रदान किया जाता है।
यह पुरस्कार चार श्रेणियों में दिया जाता है। नंबर एक पर है आपका लैंड एडवेंचर, वाटर, एयर और लाइफ टाइम अचीवमेंट। इन चार श्रेणियों में इस पुरस्कार को प्रदान किया जाता है। इसे क्यों दिया जाता है? यह अवार्ड चुनौतीपूर्ण क्षेत्रों में धीरज, जोखिम लेने वाले सहकारी टीम वर्क और त्वरित तैयार और प्रभावी सजगता की भावना विकसित करने के लिए युवा लोगों को, यानी युवा लोगों को प्रोत्साहित करने के लिए इस पुरस्कार को सम्मानित किया जाता है। और ये आपके अनीता देवी, सरफराज सिंह, टका, नरेंद्र सिंह, हिरेन, सत्येंद्र, गजानंद और स्वर्गीय श्री मगन बिशा को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के तहत किस यूनिवर्सिटी को मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी अवार्ड मिला है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी पंजाब यूनिवर्सिटी को। पंजाब यूनिवर्सिटी को राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 के तहत मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार के विजेताओं का चयन किसकी अध्यक्षता में बनी कमेटी ने किया है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए यानी न्यायमूर्ति मुकुंदकम शर्मा को। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार के विजेता का चयन न्यायमूर्ति मुकुंदकम शर्मा की अध्यक्षता में बनी कमेटी ने किया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्नूकर चैंपियन 2020 का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी यानी रोनी ओस ओसलिवान को। विश्व स्नूकर चैंपियन 2020 का खिताब रोनी ओसलिवान को जीता है और ये इंग्लैंड से है। इन्होंने फाइनल में इंग्लैंड के ही कारेन विल्सन को हराकर छठी बार यह चैंपियनशिप जीती है। इससे अलावा यानी इससे पहले रोनी ओसलिवान ने 2001, 2004, 2008, 12 और 13 में यह ट्रॉफी जीत चुके हैं। उन्होंने यह शेफील्ड के क्रूसियल थिएटर में अपने छठे विश्व चैंपियनशिप का खिताब जीता है और इस जीत के बाद रोनी ओसलिवान विश्व रैंकिंग में दूसरे स्थान पर पहुँच गई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया गया है?
दोस्तों, इसको ऑप्शन नंबर ए यानी सर डेविड एटनबरो को। इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2019 के लिए सर डेविड एटनबरो को सम्मानित किया गया है। सर डेविड एटनबरो यह एक ऑनलाइन इवेंट में इस सम्मान को प्रदान किया गया है। सर डेविड एटनबरो ने जैव विविधता को संरक्षित और सेफ रखने के लिए दुनिया को जागरूक करने का काम किया था। एटनबरो को बीबीसी नेचुरल हिस्ट्री यूनिट को लिखने में काफ़ी पॉपुलर माना जाता है और यह मशहूर प्रकृतिवादी और प्रसारक भी है। इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार, यह पुरस्कार शांति, निस्त्रीकरण और विकास के लिए दिया जाता है। इस पुरस्कार का नाम भारत के पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के नाम पर इसको रखा गया है और इसकी शुरुआत सन 1986 से की गई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Formula One Italian Grand Prix 2020 का विजेता कौन रहा है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी Pierre Gasly. Formula One Italian Grand Prix 2020 का विजेता पियरे गैसली रहे हैं। पियरे गैसली ने इटली के ऑटोड्रोमो नाजियोनोल मोर्जो में आयोजित Formula One Italian Grand Prix 2020 जीता है और यह उनकी पहली जीत है। इस रेस में उन्होंने कार्लोस सेंजू जूनियर को हराया है जो कि दूसरे नंबर पर रहे हैं और तीसरे नंबर पर आपका लांस स्ट्रोक जो कि आपका तीसरे नंबर पर रहा है जो कि कनाडा से संबंधित है। लुइस हैमिल्टन 10 सेकंड के स्टॉप और गो पेनल्टी के कारण सातवें स्थान को हासिल कर पाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएस ओपन में मेन सिंगल्स का पहला मैच बीते सात साल में किस पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी ने जीता है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी सुमित नागल ने। यूएस ओपन में मेन सिंगल्स का पहला मैच बीते सात सालों में सुमित नागल ने पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी है जिन्होंने यह मैच जीता है। उन्होंने यह मैच 1 सितंबर 2020 को जीता है। उन्होंने अपने कैरियर में पहली बार किसी ग्रैंड स्लैम के दूसरे दौर में जगह बनाई है। विश्व रैंकिंग में 124वें पायदान पर मौजूद सुमित नागल ने ब्रेडली क्लोन को हराकर यह खिताब जीता है। सात साल बाद यह पहला मौका है जो किसी भारतीय पुरुष एकल खिलाड़ी ने यूएस ओपन में कोई मैच जीता है। उनसे पहले साल 2013 में सोमदेव देववर्मन ने यह उपलब्धि हासिल की थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 2020 में कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी सैंतालीस शिक्षकों को 2020 में राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेजर ध्यानचंद विजय पथ योजना की शुरुआत किस राज्य में की गई?
दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी उत्तर प्रदेश में मेजर ध्यानचंद विजय पथ योजना की शुरुआत उत्तर प्रदेश राज्य में की गई और उत्तर प्रदेश राज्य के सीएम योगी आदित्यनाथ और यहाँ के गवर्नर आनंदीबेन पटेल जी है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइंड स्पोर्ट ओलंपियाड के मेटल कैलकुलेशन वर्ल्ड कप में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीतने वाले युवक का नाम क्या है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी Neelkanth Bhanu Prakash. Neelkanth Bhanu Prakash mind sport olympiad के कैलकुलेशन वर्ल्ड कप में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीतने वाला युवक है और नीलकंठ भानु प्रकाश हैदराबाद के निवासी है। भानु ने शाकुंतला देवी और स्कॉट फ्लेंसबर्ग महान गणितज्ञ के रिकॉर्ड को तोड़कर एक नया रिकॉर्ड कायम किया है। भानु प्रकाश ने एक सौ सड़सठ का स्कोर बनाया और इसी के साथ यह स्वर्ण पदक अपने नाम किया। इसके अलावा लेबनान की तरफ से मोहम्मद अलमीर ने 102 अंक हासिल करके रजत पदक को अपने नाम किया है, जबकि यूए की तरफ से अस्मिता पाल ने 100 अंकों के साथ कांस्य पदक को अपने नाम किया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, F I D E online chess olympiad 2020 में पहली बार भारतीय चैंपियन बना है और इसके सहविजेता कौन रहा है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए यानी रूस। एफ I D E यानी federation international des chess online chess olympiad 2020 में पहली बार भारतीय चैंपियन बना है और इसके सहविजेता रूस रहा है और रूस ने इसे 24 बार जीता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस खिलाड़ी की जयंती को राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को मनाया जाता है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर डी यानी मेजर ध्यानचंद खिलाड़ी की जयंती को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में 29 अगस्त को मनाया जाता है और मेजर ध्यानचंद जी का जन्म 29 अगस्त 1905 को इलाहाबाद में हुआ था। मेजर ध्यानचंद की अवधि के दौरान वर्ष 1928, 32 और 1936 में ओलंपिक में स्वर्ण पदक को हासिल किया था और इसी दिन इन खिलाड़ियों को राष्ट्रीय खेल सम्मान भी दिया जाता है। कोरोना महामारी की वजह से पहली बार यानी साल 2020 में इसका आयोजन राष्ट्रपति भवन में न होकर ऑनलाइन आयोजित किया गया। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीतने वाले सबसे कम उम्र की लेखिका कौन बनी है? दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी मारिके लुकासे रिजनेवेल्ड।
अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीतने वाले सबसे कम उम्र के लेखक आपके मारिके लुकास रिजनेवेल्ड बनी है, जो कि नीदरलैंड की रहने वाली है। और यह पुरस्कार मूल बुकर पुरस्कार से अलग है, जिसका लक्ष्य विश्व भर में अच्छी उपन्यास के ज़्यादा प्रकाशन के लिए प्रोत्साहित करना होता है। 26 अगस्त को मारिके की book the discomfort of evening विजेता घोषित किया था और यह बुक ईसाई समुदाय के किसान परिवार की कहानी पर आधारित है और इस पुरस्कार के तहत इनाम के रूप में पचास हजार पाउंड भी दिए जाते हैं, जो कि लेखक और अनुवादक मिशेल हरिसन में बराबर बांटी जाती है। इस साल 2020 के कंपटीशन में 124 किताबें दौड़ में थी, जो 30 भाषाओं में उपलब्ध थी, यानी 30 भाषाओं में इसको ट्रांसलेट किया गया था। और यह हर साल इस पुरस्कार को किसी भी भाषा के काल्पनिक कथा उपन्यास को दिया जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आप सभी के लिए, खेल पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? हमारे पास फोर ऑप्शन है, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, बीसीसीआई अध्यक्ष या खेल मंत्री। दोस्तों कमेंट करके जरूर बताएगा खेल पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किया जाता है। फिलहाल के लिए दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए Mazid science को, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर करना ना भूलिए। फिलहाल के लिए दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।